गरीब का बेटा मोदी, गरीब का सेवक है, मैं जब तक देश के हर भाई बेहन की, गरीबी दूर नहीं करनेगा, जैन से नहीं बैठूंगा जब सही होती है, औसले बुलंद होते हैं, तो नतीजे भी मिलते ही हैं इतने सारे काम हुए, वो यह कहेगा, यार मोदी जी भॉब हो गया, इंद्यास में नाम हो गया, अब तो आराम खरो मेरा उनको जवाब है, मोदी, भॉज करते के लिए नवीचा है, कि ये तो अभी ट्रेलर है, गाडी, जोब गेर में ले जाना है अभी तो रनवेपर हैं, नई उचाईयों को पार करना है, बिजली का पील, जीरो हो जाए, सुन्य हो जाए, देश्वादी आप इस देश के मालिक है, आप मुझे बताइए, क्या मोदी गैर कानूनी काम करना है, क्या गैरन्टी देना गैर कानूनी है, क्या मैं मेरे देश्वाद्चियों को महनत करनेगी गैरन्टी देता हूँ, तो क्या मैं गुना करता हूँ, मैं मेरे देश्वाद्चियों को ये कहूँ, कि मैं 24 गंटे काम करूँगा, तो क्या गुना है, साथियों, गरीब का बेटा मोदी, गरीब का सेवक है मैं जब तक देश के हर भाई बहन की, गरीबी दूर नहीं करनूँगा चेहन से नहीं बैठूँगा बीते दस वर्सों में, गरीब कल्यान के लिए जो काम हुआ वो आजहादी के, बाद के, छेह दसकों में भी नहीं हुआ था इसी का नतीजा है, कि दस वर्सों में, पचीस करोड लोग, गरीबी से बहार आए हैं जब नियत सही होती है, होसले बुलंद होते हैं, तो नतीजे भी मिलते ही है और साथियों, अगर मैं आप कोई पूछूंगा, तो आप इस सरकार के अंगिनत काम बता देंगे हर इलाके का लोग बोलेगे, हाँ हमारे यहाँ यह हुआ, हर परिवार कहेगा, हाँ हमारे यहाँ यह हुआ दस साल में इतना काम, इतना तेजी से काम, पहले कभी किसे ने कलपड़ा नहीं की थी, उतनी तेजी से आज काम हो रहा है लेकिन भाईयो भनो, आपको लगता होगा, साभी सर्वे वाले कहते हैं, कि इस बार तो 400 पार पक्का है सारे अखबार वाले लिखते हैं, 400 पार पक्का है, सब लोग कहता है, कि भी NDA का जैजेकार है फिर लोग कहते हैं, अरे इतना सारा हो रहा है, मोदी इतनी महनत क्यों कर रहा है भाईयो बहनों, चुनाव तो आपने जिताना ताय कर लिया है मैं तो महनत इसलिए करता हूँ, कि मुझे आपके दर्शन करने का सवभाग्य मिल जाता है अपनों से मिलने का आनन्द होता है, अपनों को मिलने से उर्जा मिलती है अपनों को मिलने से प्रेरणा मिलती है, और इसलिए मैं आपके बीच आता रहता हूँ और भाईयो बहनों, इतने सारे काम हुए कोई ये कहेगा यार मोदी जी बहुत हो गया इत्याथ में नाम हो गया अब तो आराम करो मेरा उनको जवाब है मोदी मोज करने के लिए नहीं पैदा हुआ है मोदी महनत करने के लिए ही जन्मा है और वो भी एक सो चालीस करोर देश स्वासियों के लिए अब तक बहुत हुआ है बहुत किया है लेकिन मोदी का मन तो यही कहता है कि ये तो अभी ट्रेलर है इतने से हमें रुकना नहीं है अभी तो गाड़ी टॉप गेर में ले जाना है अभी तो रनवे पर है नई उचाईयों को पार करना है मोदी की गारंटी है कि गावों की तीन करोड बहनों को लगपती दीदी बनाएंगे अब मोदी की गारंटी गाव और गरीब परिवार की बहनों को ड्रोन पाइलेट बनाने की है मोदी ने पी-एम सुर्यगर मुक्त बिजली योजना भी शुरू की है ताकि गरीबों का बिजली का बील मद्यमबर का बिजली का बील जीरो हो जाए सुन्य हो जाए लेकिन साथियों मोदी की ये गारंटी यां कॉंग्रेस आरजेडी वाले इंडी गडबंधन वालों को परेशान कर रही है उनको पसंद नहीं आ रही है इंडी गडबंधन के एक बहुत बड़े नेता ने कहा कि मोदी जी आपको जो गारंटी देता है उस पर बेन लगना चाहिए अरे इतने डर गए हो क्या अरे मोदी की गारंटी से गवरा रहे हो क्या ये लोग कहते हैं और कानून को जान कर कह रहे हैं कि मोदी का गारंटी देना ही गैर कानूनी है मेरे देश वादी आप इस देश के मालिक है आप मुझे बताइए क्या मोदी गैर कानूनी काम कर रहा है क्या गैरंटी देना गैर कानूनी है क्या मैं मेरे देश वाद्चों को महनत करने की गारंटी देता हूँ तो क्या मैं गुना करता हूँ मैं मेरे देश वाज्चों को यह कहूँ कि मैं 24 गंटे काम करूँगा तो क्या गुना है मोदी गारंटी देता है उसको भी उन्होंने गुना बना दिया अरे भाई मोदी गारंटी इसलिए देता है क्योंकि उसके पास गारंटी पूरी करने का मादा है